दोस्तों आज के टाइम में काफी लोगों को इस मसे रहती है कि उनकी शुगर हाई हो जाती है या कुछ पेशन ऐसे होते हैं जिनको खतर रहता है कि उनकी ब्लड शुगर हाई ना हो जाए तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि हाई ब्लड शुग बढ़ जाती है तो उसके भी कुछ ऐसे लक्षन होते हैं अगर आप इन लक्षनों को पहचान लेते हैं तो आप इसका टाइम पर ट्रीटमेंट ले सकते हैं और अपने ठाने पीने में थोड़ा पताव ला सकते हैं जिससे आपकी ब्लड शुगर कंट्रोल होते हैं अगर आप में थकां रहने लगती है क्योंकि आपकी ब्लड में शुगर की मात्रा बढ़ने कारण जो आपके डिशूज होते हैं आपकी मसल्स होती है उनको सही से एनरजी नहीं मिल पाती जिसके कारण आप हर समय थकां मैसुस करते हैं तीसरा अलक्षन क्या होता है दोस्तों आपको प बढ़ रही है तो आपकी भूख भी ज़रूर बढ़ेगी क्योंकि काफी पेशन्ट ऐसे होते हैं जिन कोई समस्य आ जाती है कि अगर उनकी बोड़ी में उनके ब्लड में शुगर की मातरा बढ़ जाती है उनको हाई ब्लड शुगर के कारण भूख भी जादा लगने लगती ह दोस्तो नंबर पांच लक्षन होता है कि आपको पानी पीने के बाद भी आपका मूँ हर समय सुखा रहता है आपके होट जो होते हैं सुखे रहते हैं आपकी जीव सुखी रहती है तो यह भी एक लक्षन होता है आपके ब्लड में शुगर की मातरा पांटेगा दोस्तो अगर आप शुगर करते हैं तो आपकी जाधा बढ़ ट्रीय सटिये वह काफिए फ़यों डिख Abertoom को सकती है अगर अगर आप इसको अग्णोर करते हैं तो आप की चौगर थान नहीं देते तो इससे भी आपको काफिए धार जाती प्लेट में और तो इससे आपके कहिने कही और और्गन्स पे भी काफी असर पड़ता है तो दोस्तों अगर आपको इन में से कोई भी लक्षन दिख रहे हैं तो आपको अपने प्लड शुबर की जान ज़रूर कराणी चलिए